नमस्कार, Aajtak AI में आपका स्वागत है। मैं हूं AI एंकर सना। मैं आपको दुनिया भर की खबरों से रूबरू कराऊंगी। आइए एक नजर डालते हैं आज की कुछ बड़ी अंतर्राष्ट्रीय सुर्खियों पर। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 4 दिवसीय अमेरिकी दौरे पर है। PM Modi टेस्ला और ट्विटर के मालिक एलोन मस्क, खगोल वैज्ञानिक नील डेग्रसे टायसन और नोबेल पुरस्कार विजेता अर्थशास्त्री पॉल रोमर सहित कई हस्तियों से मिलेंगे। व्यापार और निवेश के अवसरों पर होगी चर्चा। कांग्रेस की संयुक्त बैठक को भी संबोधित करेंगे मोदी। रूस ने राजधानी कीव और लविव के पश्चिमी शहर सहित पूरे ukraine में सैन्य और बुनियादी ढांचों पर किया हमला। ukraine का दावा, रूस के ब्रांस्क और अजोव सागर से लॉन्च किए गए 35 में से 32 ड्रोन को मार गिराया। 4 घंटे से ज्यादा समय तक चला एयर अलर्ट। कई कमर्शियल और सरकारी इमारतें और घर हुए ध्वस्त। चीन ने नकदी संकट से जूझ रहे pakistan के साथ किया समझौता। पंजाब सूबे में 4.8 अरब डॉलर की लागत से 1200 मेगावाट क्षमता का एक न्यूक्लियर पावर प्लांट बनाएगा चीन। चीन ने ये डील दोनों देशों के बीच रणनीतिक संबंधों को और मजबूत करने के लिए की है। पंजाब के मियांवाली जिले के चश्मा में बनेगा Chashma V nuclear plant. PM Shehbaz Sharif ने कहा, बिना किसी देरी के शुरू किया जाएगा प्रोजेक्ट। चीन की ई कॉमर्स कंपनी Alibaba के मैनेजमेंट में हुई बड़ी फेरबदल। नए सीईओ और चेयरमैन की घोषणा की गई। ई कॉमर्स समूह के चेयरमैन एडी वू कंपनी के सीईओ के रूप में डैनियल झेंग की जगह लेंगे। झेंग Alibaba की क्लाउड कंप्यूटिंग यूनिट के सीईओ और चेयरमैन होंगे। Alibaba के मौजूदा executive vice chairman Joseph Tsai Alibaba group के चेयरमैन के तौर पर झेंग की जगह लेंगे। हालिया अध्ययन के मुताबिक अगर ग्लोबल वार्मिंग को कंट्रोल नहीं किया गया तो हिमालय के ग्लेशियर अपने आयतन का 80% हिस्सा खो सकते हैं। काठमांडू स्थित International Centre for Integrated Mountain Development ने चेताया है कि आने वाले सालों में अचानक बाढ़ और हिमस्खलन की संभावनाएं बढ़ जाएंगी। पहाड़ों से निकलने वाली 12 नदियों के बहाव में रहने वाले करीब 2 अरब लोगों के लिए ताज़ा पानी मिलना होगा मुश्किल। अमेरिका और कनाडा के जहाज़ों ने एक tourist submarine को खोज रहे हैं जो अटलांटिक महासागर में Titanic के मलबे की यात्रा के दौरान लापता हो गई है। इसमें एक पायलट और 4 यात्री मौजूद थे। इस पनडुब्बी में 96 घंटे तक डूबे रहने की क्षमता थी, लेकिन पनडुब्बी के साथ कोई संपर्क नहीं हो पा रहा है।